दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel education meet में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं banking के बारे में। banking दोस्तों कई स्टेट्स में सिलेबस में शामिल है, स्कूल के सिलेबस में, और दोस्तों इसके अलावा कॉलेज में तो आता ही है। इसके अलावा दोस्तों कंपटीशन लेवल पर भी इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो। तो दोस्तों बैंक बेसिकली है क्या? दोस्तों बैंक एक ऐसी संस्था या कंपनी है जो हमारे पैसों की रक्षा करती है। जी दोस्तों, मतलब दोस्तों हम बैंक को पैसा देते हैं और बैंक वो हमारा पैसा हमेशा सुरक्षित रखता है और ज़रूरत के अनुसार दोस्तों हम वो पैसा वापस भी ले सकते हैं। आपने दोस्तों अक्सर सुना भी होगा, लोग बोलते हैं कि भैया बैंक में पैसा रखना चाहिए, कि बैंक सेफ है। तो इसीलिए दोस्तों कहा गया है कि बैंक ऐसी संस्था है जो हमारे पैसों की रक्षा करता है और संरक्षण करता है। अब दोस्तों इतिहास की यदि कुछ बात की जाए तो बैंक शब्द की दोस्तों शुरुआत होती है इटली का। दोस्तों उस ज़माने में एक बाज़ार हुआ करता था जिसका नाम था लोम्बार्ड जूस। क्या नाम था दोस्तों? लोम्बार्ड जूस। दोस्तों इस बाज़ार में जो व्यापारी लोग होते थे ना, वो लोग क्या करते थे, इस बाज़ार में एक टेबल पर बैठकर एक टेबल पर बैठकर धन का लेन देन करते थे और दोस्तों धन से संबंधित अन्य कार्य करते। तो दोस्तों वो टेबल या बेंच जिस पर धन का आदान प्रदान होता था उसे दोस्तों फ्रेंच लैंग्वेज में बैंक को बोला गया और दोस्तों वहीं से बैंक शब्द की उत्पत्ति मानी गई है। दोस्तों बैंक प्रैक्टिकली करता क्या है? दोस्तों एक बैंक जहां पर दोस्तों पूंजी मतलब पैसा अधिक है उसको दोस्तों उससे जोड़ता है जहां पर पैसों की कमी है। जैसे दोस्तों मैं एक कस्टमर हूँ बैंक का, मेरे पास पैसा बहुत ज़्यादा है, तो दोस्तों बैंक मेरे से पैसा लेगा या मैं बैंक में पैसा जमा करूँगा। अब दोस्तों बैंक इस पैसे का क्या करेगा? बैंक दोस्तों इस पैसे को लोन के रूप में देगा जिसको नीड है, मतलब जिसके पास पैसों की कमी है वो बैंक से लोन लेगा, तो यही पैसा दोस्तों उसके पास चला गया। तो मतलब बैंक ने क्या काम किया कि एक ज़्यादा पैसे वाले कस्टमर को कम पैसे वाले कस्टमर से जोड़ा। तो दोस्तों बैंक ये भी कार्य करता है। इसी से दोस्तों बाजार में पैसों का संचालन होता है। जब कोई बैंक में पैसा जमा कराएगा दोस्तों तभी तो पैसा मार्केट में आएगा ना, ऐसे पैसा मार्केट में कैसा आएगा? तो बैंक दोस्तों पैसों के संचालन में भी बहुत मदद करता है। तो इस तरह दोस्तों जो ये मेरे से पैसा लेगा, जो मेरी डिपॉजिट्स होंगी वो बैंक के लिए दायित्व कहलाएंगी। तो वो अपने अकाउंट्स में दोस्तों मेरा पैसा जो डिपॉजिट है वो दायित्व के रूप में शो करेगा। और दोस्तों जो बैंक लोन देता है दूसरे आदमी को वो दोस्तों संपत्ति के रूप में बैंक अपने लेखा पुस्तकों में शो करेगा। दोस्तों जैसा मैंने पहले भी बताया कि बैंक एक कंपनी भी होती है। कैसे दोस्तों? जैसे एक कंपनी का उद्देश्य लाभ कमाना होता है, उसी तरह दोस्तों एक बैंक का भी उद्देश्य लाभ कमाना ही है। ये दोस्तों सर्विसेज देती है, अपनी सेवा प्रदान करती है।
दोस्तों भारत के रेफरेंस में यदि बात की जाए तो दोस्तों भारत में ऐसी बैंक जैसी संस्थाएं काफ़ी समय पहले से ही पाई जाती थी। तो ये कार्य मतलब बैंक जैसा कार्य दोस्तों उस समय में महाजन, मुल्तान, मारवाड़ी या साहूकारों के द्वारा किया जाता था, जैसा कि दोस्तों आपने सुना भी होगा। ये लोग दोस्तों ग्राहकों से मोटा ब्याज वसूल करते थे। हालांकि दोस्तों ये कार्य जो है ना पर्सनली या फैमिली के तौर पर ही होता था उस समय। मतलब ये लोग दोस्तों कानूनी रूप से कोई काम नहीं करते थे, लेकिन हाँ कि ये काम जो करते थे वो बैंक जैसा ही करते थे। और दोस्तों आपने एक नाम सुना होगा हुंडी। उस समय में दोस्तों हुंडियों के द्वारा दोस्तों ये पैसों का लेन देन करते थे। ये दोस्तों आप देख सकते हैं एक हुंडी का फॉर्मेट जो कि है दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन की। दोस्तों ये हुंडी लिखी गई थी 12 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को और इसके छियासी दिन बाद यानी दोस्तों 10 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन को इसमें सेठ मंगलदास भगवानदास को पच्चीस सौ रुपये देने का वादा किया गया है। तो इस तरह की दोस्तों hundiya उस समय प्रचलन में थी। इन्हें दोस्तों आप आज के जैसे चेक या डिमांड ड्राफ्ट वगैरह बोल सकते हैं। तो इस तरह दोस्तों धन का लेन देन ये साहूकार लोग, महाजन लोग ये किया करते थे। इसके अलावा दोस्तों मौर्य काल में एक प्रकार का प्रपत्र जिसे आदेश बोला जाता था प्रचलन में था दोस्तों। ये दोस्तों आज का जो एक्सचेंज बिल होता है ना, एक्सचेंज बिल का दोस्तों मतलब होता है कि जैसे मैंने आपसे कुछ माल खरीदा और दोस्तों अभी मेरे पास पैसा नहीं है आपको चुकाने के लिए, तो दोस्तों मैं ये कह सकता हूँ कि एक हम आपस में billsofexchange कर लेते हैं। तो दोस्तों आप क्या करोगे, एक billsofexchange लिखोगे जिसके अनुसार कुछ निश्चित समय बाद दोस्तों मेरे को पैसा देना होगा। तो इस तरह का दोस्तों कुछ billsofexchange होता है। ये दोस्तों ज़्यादातर दो देशों के मध्य मतलब इंटरनेशनली जब ट्रेड होता है ना दोस्तों, उसमें ज़्यादातर ये यूज आते हैं। तो दोस्तों इसी तरह के कुछ आदेश मौर्य काल के समय प्रचलित थे। मौर्य काल के साथ साथ दोस्तों बौद्ध काल में भी इस तरह के जो पत्र थे उनका बहुत ज़्यादा उपयोग लिया गया था। तो दोस्तों आज हमने जाना कि बैंक क्या है, इसका क्या मतलब होता है और बैंक जो कार्य करता है वो प्राचीन काल में मतलब बैंकों के विकास से पहले ये कार्य कैसे किया जाता था। कल दोस्तों हम इससे थोड़ा और आगे जाएंगे और बात करेंगे कि भारत में बैंकों की स्थापना कब हुई। साथ साथ दोस्तों कुछ और भी बातें हम कल करेंगे। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।